लेकिन अपॉरतक दूरवीन में बहुत सी खामिया है जैसे दूर से आने वाली प्रकास की किरने जैसे तारह से आने वाला प्रकास का तिरणत अत्यांत धूमील होता है, उसकी थीवरथा कम होती है और वैसे स्थिती में Lens द्वारा पररथक दूर्भीन में Lens के परियों किया ज़ता है और Lens द्वारा उसका कुछ भाग आफोसी कर लिया ज़ता है जिससे उस दुर्बीन द्वारा बना परतिविम्ब जो है उसकी तिवरता बहुत कम होती है जिससे असपष्ट नहीं दिखता है दूसरी बाग की लेंज को बनाने के लिए पिखले हुए सिशा को सांचे में ढाला जाता है तो जब ढाला जाता है तो जब पिखला हुए सिशा ठंधा होता है तो उसमें कुछ सिखुड़ नूत्बं हो जाता है और सिखुड़ नूत्बं होने के कारण परिवारतन क्या नियमीःत्ता होती है इसे चलते पर 지बीम असपास्ट नहीं हो पाते हैं तीसरी बात ये है कि उसमें चुकि शिसा का पना हुआ है लेंस और लेंस से जब प्रकास की किरणे बुजरती है तो बिभीन रम के प्रकास की किरणों का अलग अलग अपवरतन होता है जिससे पर तिभीम की सीमा अस्पष्ट नहीं होती है है ना तो ये वी एक समस्या है और एक समस्या और भी है कि चुकि दूर से आने वाली प्रकास की किरणे धुमिल हैं तो अधिक साधिक प्रकास को कलेक्ट करने के लिए ये कत्रित करने के लिए बड़े द्वारब का ये उत्तल लेंस की जरूरत होती है अभी दिरिश्यक के लेकिन किनारा पतला होता है तो उसको फ्रेमिंग करते समय परेसा नहीं आती है एक परेसानी तो यह आती है कि उससी किनारे को टूटने का डर रहता है और दूसरी परेसानी यह आती है कि फ्रेमिंग करते समय किनारे किनारे का जितना भाग ठाकेगा उत्रा दुर्वार्तक दूर्वीन में और इन सब परिषानियों से बचने के लिए हम लोग परवर्तक दूर्वीन का परियोग करते हैं परवर्तक दूर्वीन वैसे दूर्वीन को कहते हैं जिसमें वस्तु लेंज के रूप में जिसमें अभी दूर्वीन के रूप में लेंज का नहीं बलकि एक बड़े द्वारत के आउतल दर्पन का परियोग किया जाता है है ना तो देखते हैं परवर्तक दूर्वीन भी मुख्य रूप से दो परकार के परवर्तक दूर्वीन परचलन में है पहला तो न्यूट्रोनियन दूर्वीन है न्यूट्रोनियन तेलिस्कोप है ना इसमें अभी दिर्श्यत करूप में एक बड़े द्वारत का आउतल द किरण हैं एक किरण ये और एक किरण जो है ये ये दोनों इस दर्पन पर आप्तित होती है दोनों किरण किसी बिंदू पर फोकस ताल में फोकसित होती है लेकिन इसके पहले ही एक समतल दर्पन रख दिया गया है या नेत्रिका के लिए वस्तु का काज करता है नेत्रिका एक उप्ता केंसों होता है वस्तु का करता है रख दोनों के उप्रतीत हो रहे है आइए किरण जो पर तो बिल रहा है अर्थात ये किरने आई विंदू से आती वी परतित हो रहे हैं ना अर्थात अंति परतित विंद जो है आई विंदू पर ही वालेगा सब हम देखते हैं ये जो लेंज है नेत्रिका नेत्रिका का ये जो है मुख्या अच्छे है ये टॉटे लाइन से आप देखते हैं तो ये मुख्या अच्छे है मुख्या आउच पर आई वी अंति पर्पिडिम बनता है क्योंकि अब हासी है और आवर्थी है ना जो यहां पर शुकि अभी दिस्यक के रूत में बड़े द्वारत का अउतल दर्पन प्रवन प्रवश्ची करता है उसका उद्वंद troubled रोव्द्वनों पर जब प्रकास अंदर प्रॵ्यस करता है नहीं करता है तो और सोसन की संभावना भी नहीं है अर्षा तरकास वास्वासित नहीं होगा और परतिविम्ब तिक्ति बरता अधिक होगी यह स्पष्ट परतिविम्ब बनेगा है ना जब परतिविम्ब और नांत पर बनता है तो वैसी स्थिती में आवर्धन समता होता है इस परवर्धन दुबेल का अब हम लोग देखेंगे दूसरे परता रखा जो परवर्धक दुर्विम्ब यह तो पहला था निउडोनियन दुर्विम्ब और दूसरा केसी ग्रेन की नेत्रिका है केसी ग्रेन केसी ग्रेन की नेत्रिका है केसी ग्रेन आपिस केसी ग्रेन से अना तो इसमें भी क्या होता है एक पड़े द्वारव का इसमें भी एक पड़े द्वारव का अवतल दरपण होता है और उस पर अनन्त से आने वाली प्रकास की समनांतर किरने पढ़ती है और उसका परवर्तन होता है देख सकते हैं यहाँ पर यह मौन एक बड़े द्वारत का अवतल दरपण है और इसके बीच में एक छीद रहा है अनन्तपरिस्टित वस्तों से चलनेवल समनांतर प्रकास की किरने यह दोनों किरने जब इस दरपन पर पढ़ती है तो उसका पर अवर्तन होता है ऐसे परवर्तन होने के भाब यह किसी बिंदू पर फोकसित होती उससे पहले ही एक उतल दरपन को रख दिया लिया है यहां पर M2 और उससे फिर से पर औरतल बजाता है और परतिविंब आईवन बन जाता है और यह आईवन जो है परतिविंब वह नेत्रिका के लिए वस्तु का कार्ज़ करता है नेत्रिका के रूप में एक उत्तल लेंस होता है अधिक पावर का है ना और उसके द्वारा इस परतिविंब को देखते हैं यह आईवन जो परतिविंब है वह नेत्रिका के लिए वस्तु का कार्ज़ करता है और फिर से इस नेत्रिका द्वार्टन के बाद अंतिम परतिविंब बनता है और साथ इस नेत्रिका के द्वारा हम से अवर्धी दूर्विन में देखते हैं, यह है कैसी ग्रेन की नेत्रिका और हम देखेंगे कि अपवार्तक दूर्विन की अप्यक्षा, परवार्तक दूर्विन की इस प्रकार स्रेश्ट है परवार्तक दुर्भीन की विश्यस्ता है देख सकते हैं यहां पहला विश्यस्ता है कि परवार्तक दुर्भीन में परतिभीम और परवार्तक दुर्भीन की अपेक्छा आधिक चंकीला बनता है प्रवर्तक दुर्वीन में अभिद्रिश्यक के रूप में आउतल दर्पन का परयोग किया जाता है उसका द्वारत बढ़ा होता है तो द्वारत बढ़ा होता है तो आधिक परकास को ये पत्रित करता है पहिलात नंबर दूसरी बाद कि लेंस से जब होकर प्रकास की किरने बुजारती है तो लेंस से के द्वारा कुछ प्रकास और सोसित हो जाता है इसलिए प्रतिविम की तिवर्ता धुमिल हो जाती है लेकिन द्वारपन द्वारा तो प्रकास और सोसित ही नहीं किया जाता है वहां से परवर्तन हो जाता है, इसलिए परतिविम की तीवर्ता अभेट होती है, दूसरी बहुत, कि परवर्तक दूर्भीन में बने परतिविम में वर्ण दिपतन का दोस्त नहीं होता है, वर्ण दिपतन को समझने जिए क्या होता है, जैसे माल लिए कि किसी बिन्नु से परकास की किरण चली, और या किसी लेंस इसके होपर के पुझारती, ठीक है, तो स्वेल परकास में साथ अलग अलग रांग की किरणे होती है, और उन सब का तरंग दरिख अलग होता है, है ना, तो यहां से जब लेंस के द्वारा जब चलेगी, तो कुछ भाग की इसका अउसोसित हो गया, और जो बच गया, वहां रांगों में बच गया, भॉले ही, ये परकास की किरणे इतने करीब करीब हो, कि हमको पता नग से जाए, लेकिन अलग-अलग रांगों में स्वेल परक वीब बनेगा, उसके किनारे उसपरस्ट नहीं होते हैं, इस दोस्त को हम लोग क्या पाते हैं, वर्न वीपथन, दो नम्मर के प्रस्ट भी आता है, क्रोमैटिक, क्रोमैटिक, एबरेसर, तो बर्न वीपथन का दोस्त जो है, उत्पन हो जाता है, लेंस अगर हम अभी दिर्शक के रूप में रखते हैं, लेकिन जब अब दर्पन रखते हैं, तो यहां तो परवर्पन हो ही नहीं रहा है, दर्पन में प्रकास प्रवेश कोर ही नहीं रहा है, वहां तो परवर्तन हो रहा है इसलिए इसमें बर्ण विप्थन का दोस्त नहीं होता है तीसरा जो है कि नहीं परवर्थक दुर्बिन में गोलिये विप्थन का दोस्त होता है लेकिन इसे परवलय की आकार आउतल दर्पन का परियोग करके इसे दूर भी किया दे सकता है तीसरा जो है चोथी बात है कि दूर्बीन के और दिरिश्चत का बड़ा होना अनिवार्थ है क्या बड़ा होना अनिवार्थ है क्योंकि दूर से आने वाली यहां करनेς कम दूर्बीन से अधिक से अधिक परकास एकत्रित करने की आउस्ट alive है और इसे लिए वोड़े द्वारख का अभी दृश्यक लिया जाता है ताकि अधिक से अधिक परकास की कि पनानें में दो परेशानि है एक है कि तो पहला बाद तो यह है कि जब हम लेंस बनाने करम में बिगले हुए सीसे को सांचे में ढालते हैं तो जब वह ठंधा होता है तो उसमें सिकुरन पैदा हो जाता है और दूसरी ये कि बड़ा ग्वारग का उतल लेंस बनाएंगे तो काफी भारी होगा और उसका फ्रेमिंग जब किया जाएगा भाप दोना किनारे किनारे ढख जाएगा तो बालत प्रतों प्रकास का पॉर्टल होगा नहीं तो और प्रत्यभींग अधुमिल हो जाता है ठीक है उसकी तीवरता कम बढ़ा की लेकिन जब हम दर्पन का प्रियुक करते हैं तो पीछे का सारा भाग दर्पन में कलाई किया हुए राता है जितना एरिया चाहिए उतना एरिया उपलवड है फ्रेमिंग करने करिए ठीक है और इस फ्रेमिंग के चलते हैं परवर्तक ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही हम रहने देते हैं यह जो है चैप्टर समाप्त हो गया अगले चैप्टर में हम लोग कुछ अगले वीडियो में हम लोग अगला चैप्टर का टोपिक लेंगे तब तक के लिए हम आप लोगों से विज़ा लेते हैं धन्य बाद